Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग अपने पुराने सीरीज़ जो कि UNIVERSITY में पूछे गए क्वेश्चंस के बारे में ही जो है डिस्कस कर रहे हैं। इसी के क्रम में जो है ये आपका अगला question है जो कि problem नंबर पाँच है, जो कि UNIT 1 से रिलेटेड है। देखिए question में क्या पूछा गया है, apply mesh analysis, obtain the current through five ohm resistance in the following circuit. यानी कि ये सर्किट एक दिया है, इसमें पाँच ओम में करंट जो है वो फाइंड करना है। और अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो है ऑड सेमेस्टर में पूछा हुआ question है, ऑड सेम दो हज़ार बीस इक्कीस का पूछा हुआ question है। तो देखिए करंट में यहाँ जो पूछा गया है पाँच ओम में, उसकी डायरेक्शन भी बता दी है कि इसकी जो डायरेक्शन है वो आपको इस डायरेक्शन में ही बताना है आंसर को। तो ये फिक्स रहेगा, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते हैं। बस अब हमें ध्यान देना है कि इसी डायरेक्शन में ही आंसर को देना है, इसी डायरेक्शन में ही हम करंट भी एज्यूम कर लेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखो मैं यहाँ पे करंट एज्यूम कर रहा हूँ, यहाँ पर करंट हो गया मान लीजिए I one, यहाँ पे करंट हम मान लेते हैं आई टू और यहाँ पे करंट हम मान लेंगे I three. तो ये तीनों Loop करंट हम अज्यूम कर लेंगे अलग अलग, और हमारा आंसर जो लास्ट में आएगा आप देखो तो ये जो करंट हम लोगों ने एज्यूम किया है उसके अनुसार अगर आप देखेंगे यहाँ पे ध्यान से तो हमारी जो करंट की डायरेक्शन होगी वो आपकी सेम बिल्कुल जो ये आई है इसी डायरेक्शन में ही आ रहा है। इसका मतलब है कि हमारा जो लास्ट में आंसर आएगा वो आई की वैल्यू होगी आई टू के बराबर, यानी कि हमको आई टू की वैल्यू बस निकाल लेनी है, हमको आंसर जो है वो मिल जाएगा। तो वैसे ही अब देख लीजिए यहाँ पर भी हम करंट मान लेंगे जो कि I one माना है, डॉटेड लाइन बनाकर देख लेंगे यहाँ कौन सी करंट कहाँ पे फ्लो कर रही है, तो उसके अनुसार हम लोग को प्लस माइनस लिखने में आसानी होती है। फिर ऐसे ही यहाँ पर भी कर लेंगे। paper में करते समय ये डॉटेड लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं बनाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको बस वो पता होना चाहिए कि हाँ ऐसे फ्लो होता है, तो आपको जो है उसको प्लस माइनस लिखने में आपकी आसानी होगी। तो आप डायरेक्टली चाहें तो प्लस माइनस लिख सकते हैं। तो हम लोगों ने ये भी पता है कि अगर कोई रेजिस्टेंस आर है और करंट उसमें आई फ्लो कर रही है तो जहाँ एंटर करती है वो प्लस, जहाँ बाहर आती है वो माइनस। तो उसके अनुसार यहाँ पे हम प्लस लिख लेंगे, ये माइनस हो जाएगा करंट, ये प्लस ये माइनस। देखिए करंट नीचे जा रहा है, इसमें करंट ऊपर आ रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस ये माइनस, यहाँ प्लस माइनस प्लस और माइनस, यहाँ इस रेजिस्टेंस में प्लस और माइनस। सोर्सेस में कोई भी छेड़छाड़ नहीं करते हैं क्योंकि उसमें प्लस माइनस फिक्स होता है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे ये फाई दे दिया है, तो UNIVERSITY EXAM में जो paper में पूछा गया था ये फाई बना के दे दिया था, लेकिन एक्चुअली में ये टू एम्पियर करंट सोर्स है, तो ये एक्चुअली ये क्या है, करंट की डायरेक्शन है एरो, तो ये करेक्शन हुआ है और ये आपका ऊपर की तरफ एरो रहेगा। ये चीज़ हमको ध्यान देना है।
अब हम क्या करेंगे, एक एक करके तीनों जो है Loop में केवीएल अप्लाई करेंगे। तो केवीएल अप्लाई करना है तो फर्स्ट Loop में आप देख रहे हो एक करंट सोर्स है वो एक ही Loop में इन्वॉल्व है, तो हमको डायरेक्ट वैल्यू मिल जाएगी। बस हमको इतना देखना है कि जो हमने माना है और जो ये दिया है ये क्या दोनों सेम है या नहीं है। तो हम देख रहे हैं कि ये दोनों क्या हैं, आप देखिए तो दोनों सेम है, दोनों अपवर्ड हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं, हम डायरेक्टली लिख सकते हैं यहाँ पे फ्रॉम Loop 1 I1 की डायरेक्टली वैल्यू हम यहाँ पे लिख सकते हैं। I1 is equal to कितना होगा, 2 एम्पियर। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन। ये दो एम्पियर है, अगर चार होता तो चार, पाँच होता पाँच, जो होता वो वैल्यू हम यहाँ पे लिख देते। इसके बाद अगला आता है Loop टू में, तो हम Loop टू में केवीएल लगाएंगे तो हमें लिखना ही पड़ेगा, लिख लेंगे हम। तो देखिए हमने लिख लिया apply KVL in loop two. अब इक्वेशन लिखेंगे, तो इक्वेशन लिखने के लिए हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। अब देखिए तो इस पोजीशन से हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो प्लस से माइनस जा रहे हैं, तो प्लस से माइनस यहाँ पे, तो हमें पता है कि प्लस से माइनस अगर हम जाते हैं तो हमेशा वैल्यू क्या लिखी जाती है, वैल्यू लिखी जाती है माइनस, और अगर हम माइनस से प्लस की तरफ जाते हैं तो हमेशा वैल्यू लिखी जाती है प्लस में। तो उसी को फॉलो करेंगे, तो प्लस से माइनस जा रहे हैं तो लिखेंगे हम माइनस का फाइव, और करंट कितनी है, सिर्फ यही वाली करंट है, दैट इज आई टू, तो आई टू। फिर यहाँ आएंगे तो प्लस से माइनस तो माइनस टू, और करंट कितनी है, दो करंट है, आई वन और आई आई टू और I three इस टू ओम में। तो आई टू और I three है, तो हमें जिस Loop में रहते हैं उस Loop की करंट को बड़ा मानते हुए क्या लिखेंगे, I two minus I three. I two minus I three इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि ये दोनों करंट अपोजिट हैं, आई टू डाउनवर्ड है और I three आपका अपवर्ड है। तो ये लिख लिया। अब आगे बढ़ेंगे, फिर यहाँ आ रहे हैं तो प्लस से माइनस, तो फिर से लिखेंगे माइनस, वैल्यू कितनी है टू, लेकिन करंट अब देखिए यहाँ पर है आई टू और ये है आपका I one, तो क्या लिखा जाएगा I two minus I one बराबर जीरो। तो इस तरीके से हम लिख लेंगे। अब इसको क्या करेंगे, अरेंज कर लेंगे। तो अरेंज करेंगे तो देखिए क्या होगा, I one का यहाँ पे एक ही टर्म है, ये वाला है, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो हम लिख सकते हैं two I one minus I two, देखिए पाँच यहाँ है पे दो यहाँ पर है सात और दो यहाँ पर है, कितना हो जाएगा नौ, तो माइनस का नाइन आई टू। फिर I three देखिए तो एक ही टर्म है यहाँ पे I three का, और वो भी माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो लिखेंगे प्लस टू आई थ्री बराबर जीरो। ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर सेकंड। अब ऐसे ही हम थर्ड Loop में भी केवीएल अप्लाई करेंगे, तो फिर से लिखेंगे हम apply KVL in loop three, और जब थर्ड Loop में केवीएल अप्लाई करेंगे, हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं इस पॉइंट से, तो देखिए क्या हो जाएगा, प्लस से माइनस, तो लिखेंगे माइनस का फोर, और करंट कौन सी है I three, तो लिखेंगे I three. फिर यहाँ आ रहे हैं तो प्लस से माइनस, तो लिखेंगे माइनस, वैल्यू कितनी है हंड्रेड। फिर यहाँ पे प्लस से माइनस, तो लिखेंगे माइनस, रेजिस्टेंस की वैल्यू है कितनी टू, और करंट अब हम थर्ड Loop में है तो I three minus होगा आई टू।
I three minus I two बराबर जीरो। अब इसको भी हम क्या करेंगे, जैसे ये इक्वेशन लिखी थी अरेंज करके वैसे लिख लेंगे। तो आप देखो क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा आई टू का एक ही टर्म है यहाँ पे टू, तो हम लिखेंगे टू आई टू माइनस चार I three यहाँ पर है और माइनस का दो I three यहाँ पर है, तो चार और दो कितना हो जाएगा छः, तो माइनस का सिक्स I three बराबर हंड्रेड इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा तो हंड्रेड। ये हो गया इक्वेशन नंबर थ्री। अब इन तीनों को सॉल्व करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी। तो देखिए सॉल्व करने पे हमें I one की वैल्यू तो ऑलरेडी मिली थी, मैंने फिर से यहाँ पे लिख लिया है। आई टू की वैल्यू हमको मिल गई है माइनस का थ्री पॉइंट फाइव टू एम्पियर और I three की वैल्यू मिल गई है माइनस का सेवनटीन पॉइंट एट फोर एम्पियर। अब ये नेगेटिव साइन क्या बता रहा है, देखिए ना, एक पॉजिटिव आया और दो नेगेटिव में आए हैं। तो नेगेटिव साइन बस इतना बता रहा है कि जो हम लोगों ने यहाँ पे क्लॉकवाइज माना है ना डायरेक्शन, वो एक्चुअली में एंटी क्लॉकवाइज होगा और वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर यही न्यूमेरिकल आप एंटी क्लॉकवाइज मान के करोगे ना यहाँ पे, तो आपको आई टू और I three की जो वैल्यू मिलेगी वो सेम मिलेगी, बस वो पॉजिटिव में मिलेगी। तो अब हमारा जो है पूरा काम लगभग ख़त्म हो गया है। अब हमें मेनली यहाँ पर आई की वैल्यू लिखनी थी, तो आई हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि वो कितना है, आई टू के बराबर होगा। और डायरेक्शन भी देखिए, आई टू की डायरेक्शन paper में पहले ही ऐसे दिया हुआ, लेफ्ट से राइट की तरफ ना, तो हमने जो माना है आई टू वो भी लेफ्ट से राइट ही माना है। तो इसका मतलब है कि जो करंट I की वैल्यू होगी, जो करंट आपकी आई होगी वो किसके बराबर होगी, आई टू के बराबर होगी, और आई टू की value minus three point five two ampere है। अब यहाँ पे प्लस या माइनस से कोई मतलब नहीं है, हमें मेन मतलब है कि डायरेक्शन सेम होना चाहिए, पॉजिटिव आए नेगेटिव आए उससे कोई दिक्कत नहीं है। डायरेक्शन जो यहाँ पे माना है वही डायरेक्शन में हमें लिखना होगा, चाहे वैल्यू पॉजिटिव में आए चाहे वैल्यू नेगेटिव में आए। तो यहाँ पे वैल्यू नेगेटिव में आ रही है तो हम यहाँ पे नेगेटिव में ही लिखेंगे आंसर को। तो इस तरीके से आप देख रहे हो ये question भी बीस इक्कीस का पूछा हुआ है ऑड सेम का, और ये बहुत ही ईजी question है, इसमें कुछ नहीं है। अगर आप ध्यान से करोगे तो मुश्किल से पाँच मिनट भी नहीं लगेगा और आपका जो है बड़े आराम से आपको दस में दस मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि ये दस नंबर का paper में पूछा हुआ question है। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।